दोस्तों जैसा कि आप सभी जाते हैं साउथ फिल्म से अपनी पहचान बनाने वाली रश्मिका मंदाना को अब नैश्मिका मंदाना का नाम तब और जादा सुर्ख्यों में आ गया जब उन्होंने अलू अर्जुन के साथ पुश्पा में श्रीवली का किरदार निभाया इनका श्रीवली का किरदार पुरे देश भर में फेमस हो गया नहीं बात करें इनके लव लाइफ की तो ऐसे तो इनका नाम विजे देवरा कॉंडा के साथ हमेशा ही जोड़ा जाता है लेकिन इस बात का कोई सबूत इन दोनों ने नहीं दिया है वहीं एक बार फिर से रश्म का चर्चे में है अपनी पहली हिंदी फिल्म अलविदा की रिलीज का इंतजार कर रही रश्मिका ने बुद्वार को ट्विचर पर एक प्यारा सा वीडियो साज़ा किया अभी नीद्री ने फिल्म पुश्पद राइस के गाने सामी सामी पर सहजिता से निर्ते करने वाली एक यूवा स्कूली लड़की पर प्रतिकीर व्यक्त की लड़की की हरकतों से परेशान होकर रश्मिका ने कहा कि प्यारी ने उसका दिन बना दिया है और कहा कि वैं उससे मिलना चाहती है पुश्पद राइस में सुकुमार द्वारा निर्देशित रश्मिका ने एक दूदवाले की बेटी श्रीवली की भूमिका निभाई उसके चरित को अलु अर्जुन के पुश्पद राजचरित से प्यार हो जाता है वीडियो के मोल टूइट को साजा करते हुए रश्मिका मंदगाना ने लिखा मैं इस प्यारी से मिलना चाहती हूँ, मैं कैसे कर सकती हूँ जबकि कई लोगों ने युवा लड़की की अच्छी तरह से नित्ते करने के लिए प्रशंसा की एक व्यक्ती ने उसके तुलना रश्मिका से भी की और कहा कि उसने खुद अभी नीत्री से बहतर नृते किया है फिकाश पहल दोरने देशित अपने आगामी रिलीज अलविदा में रश्मिका मिताब बच्चन और नीना गुपता के साथ दिखाई देंगी जो फिल्म में उनके मादा पिता के भूमिका निभा रहे है कॉमेंडी ट्रामा साथ अक्टूबर को सिनेमा घरों में रिलीज होने के लिए तयार है हाल ही मेरा श्मिका ने हिंदुस्तान टाइम्स के साथ बारचीत में अपने बॉल बुट डैब्यू के बारे में खुला सा किया था दोस्तों आपके इस नीउस के बारे में क्या राय है हमें कॉमेंट में जरूर बताएं साथ ही ऐसे और भी इंट्रस्टिंग वीडियोस पाने के लिए चाल को सब्सक्राइब करके बाल आकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूले